दोस्तों कुछ भी बोलने से पहले मैं कुछ करके दिखा रहा हूँ, चलिए देखिए। पहले मैं is equal to दे रहा हूँ, यहाँ पे एक फंक्शन टाइप कर रहा हूँ गेट नंबर्स, यहाँ पे मैं इसे सेलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद मैं ब्रैकेट क्लोज कर रहा हूँ और enter. Wow, that's amazing, see this, क्या हुआ है इस टेक्स्ट और नंबर में से यहाँ पे नंबर्स अलग आ चुके हैं दोस्तों। और मैं इसे ड्रैग अगर कर देता हूँ तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको सबके नंबर्स यहाँ पे अलग हो चुके हैं। हालांकि यहाँ पे दिखाई दे रहा है नंबर्स पीसेस, ये टेक्स्ट कम ज्यादा है, कहीं पे टेक्स्ट आगे भी है, इसमें टेक्स्ट पहले ज्वाइन है, फिर भी यहाँ पे टेक्स्ट में से नंबर्स अलग हो चुके हैं दोस्तों। और ये फंक्शंस आपके एक्सेल में नहीं है दोस्तों, जी हाँ नहीं है, ये मैंने बनाया है मेरे एक्सेल फाइल के लिए, तो आप भी बना सकते हैं। तो चलिए ये विजुअल बेसिक का है नेक्स्ट लेक्चर दोस्तों, जिसमें हम सीखने वाले हैं कि गेट नंबर्स वाला ये जो फंक्शन है ये मैंने एक्सेल में कैसे बनाया है। तो आज मैं आपको फंक्शन कैसे क्रिएट करना है ये विजुअल बेसिक के कोडिंग के साथ पढ़ाऊंगा। ज्यादा बड़ा कोड नहीं है दोस्तों, आपको आ जाएगा, गारंटी देता हूं। आप एक्सेल लवर हो या फिर एक्सेल में ही ज्यादा काम करते हो तो भी ये कोडिंग आपको श्योरली आ जाएगी। चलिए मैं सिखाने के लिए शुरुआत करता हूं। मैं हूं सतीश, Learn More चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। हेलो फ्रेंड्स, अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए।
तो चलिए दोस्तों, मैं आ चुका एक्सेल फाइल के अंदर आपको ये दिखाने के लिए कि ये गेट नंबर्स फंक्शन मैंने एक्सेल में कैसे बनाया। मैंने पहले ही बताया आपको कि आप एक्सेल में ज़्यादा काम करते हो, आप एक्सेल लवर्स हो, वी बी ए ज़्यादा जानते नहीं हो, फिर भी आप ये वीडियो देखिए क्योंकि ये कोडिंग आपको समझ में आने वाली है। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा प्रॉपरली और ये कोडिंग मैं साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा ताकि वहां से आप डाउनलोड करें और आप यूज़ कर सके आपके प्रैक्टिकल जॉब के लिए। तो ये आपको काफ़ी अमेजिंग रहेगा सीखने के लिए, लेकिन मैं पहले सिखा तो दूँ, पहले अमेजिंग ही बोलते रहूँगा तो आपको समझ में कैसे आएगा कैसे अमेजिंग है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। Alt F eleven button press कीजिएगा, विजुअल बेसिक की विंडो आ चुकी है। सबसे पहले करना क्या है, एक मॉड्यूल इंसर्ट करना है दोस्तों। यहाँ पे मैं जूम करके बता देता हूँ, मॉड्यूल यहाँ से इंसर्ट हो जाता है। तो चलिए मॉड्यूल इंसर्ट कर दिया मैंने और यहाँ पे आगे का हाल मैं आपको जूमिंग में दिखाऊंगा। सबसे पहले आपको एक फंक्शन बनाना है, तो यहाँ पे लिखना है फंक्शन और फंक्शन के आगे जो भी फंक्शन बनाना है, जैसे मैंने गेट नंबर्स का बनाया था, आप गेट नंबर, गेट एन ऐसा कुछ भी बना सकते हैं, गेट नंबर्स। अब आप सेल में जितने भी कैरेक्टर लिखने वाले हो उसके लिए एक यहाँ पे आपको ऑल कैरेक्टर कह के इस तरह से एक डिफाइन करना पड़ेगा एज अ रेंज। तो ये एक वेरिएबल हो सकता है, एक इस तरह से एक ग्रुप हो सकता है रेंज का, जो हमें all character as a range करके यहाँ पे डिफाइन करना है दोस्तों। मैं तो all character as a range आपको इसलिए डिफाइन करना है क्योंकि जितने भी सेल के अंदर आप कैरेक्टर लिखेंगे, जो गेट नंबर्स फंक्शन हम यूज करेंगे, वो सब ऑल कैरेक्टर्स जो भी नंबर टेक्स्ट इंक्लूड सब हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे एंड फंक्शन ऑटोमेटिकली आने वाला है जैसे आप एंटर बटन प्रेस करेंगे। अब मैं यहाँ पे एक आई वेरिएबल डिक्लेयर करूंगा दोस्तों।
आई वेरिएबल जो कि होता है किसके लिए आपको पता रहेगा, dim I as integer. Yes, I variable हमें फॉर लूप के लिए लेना है। यहाँ पे एक वेरिएबल जिसके अंदर फॉर लूप रन होगा और वो कैसे होगा आपको पता चलेगा। और उसके साथ मैं एक और वेरिएबल यहाँ पे लेने वाला हूँ जो कि हमारा नंबर आंसर आएगा। तो नंबर के लिए एक वेरिएबल यहाँ पे लेंगे हम लोग, नंबर एज अ लॉन्ग। तो वहाँ पे कितने भी कैरेक्टर हो सकते हैं, नंबर ज़्यादा बड़ा हो सकता है, इसलिए लॉन्ग यहाँ पे हम लोग उसका डेटा टाइप लेंगे। तो पहले आई जो है उसका डेटा टाइप इंटीजर टाइप लिया, क्योंकि वहाँ पे कितने दस बारह कैरेक्टर एक लाइन में रह सकते हैं या पंद्रह रह सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो आई तो काफ़ी बड़ा होता है, थर्टी टू थाउजेंड तक रिकॉर्ड कर सकता है। लेकिन नंबर के अंदर सपोज वैल्यू कोई भी रह सकती है, थर्टी फाइव थाउजेंड या उससे ज़्यादा भी रह सकती है, नंबर कोई भी एक सेल के अंदर ज़्यादा रह सकता है। तो इसलिए नंबर एज अ लॉन्ग ले लेंगे, जो नंबर हम लोग अलग निकालेंगे उसको नंबर एज अ लॉन्ग ले लेंगे यहाँ पे। तो ये ठीक है, ये दोनों मैंने वेरिएबल डिक्लेयर कर लिए। अभी मैं फॉर लूप रन करके आपको दिखा देता हूँ, मतलब फॉर लूप यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ। फिलहाल आई करना है, यहाँ पे I start करना होगा हमें। यहाँ पे I is equal to one two one two उस सेल के अंदर जो कैरेक्टर है, ऑल कैरेक्टर, मतलब जिसमें हम लोग, मैंने पहले बोला जो गेट नंबर्स फंक्शन जिसमें हम यूज करेंगे, ये गेट नंबर्स फंक्शन ऊपर हाईलाइट करके मैं दिखा देता हूँ। उसके अंदर जितने भी कैरेक्टर्स है वो कैरेक्टर्स हम काउंट करेंगे लेन के अंदर। जैसे यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया है, आपको दिखाई दे रहा है। सो लेन क्या करेगा, ऑल कैरेक्टर काउंट करेगा। मतलब आपने सपोज अभी ए बी सी और फोर फाइव सिक्स ऐसे छह कैरेक्टर्स वहाँ पे टाइप किए, तो वन टू सिक्स ये फॉर लूप वहाँ पे रन होने वाला है। सिंपल है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। चलिए एक बार एक्सेल शीट में चले जाते हैं। यहाँ पे दिख रहा है आपको टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और एन ओ एस लिखा है मैंने। तो यहाँ पे total characters including numbers, text वगैरह सब कुछ एवरीथिंग ये सेवन है। तो ये फॉर लूप हमारा उतना रन होगा one two seven, for loop one two seven run होगा। ये आपको समझ में आया, उस सेल के अंदर रन होने वाला है फॉर लूप। तो यहाँ पे वन टू सेवन रन होगा। लेकिन फॉर लूप चेक क्या करेगा मैं आपको दिखा देता हूँ। फॉर लूप चेक करना क्या है फॉर लूप के अंदर, ये आपको यहाँ पे समझना है। तो यहाँ पे मैं कुछ कंडीशन लूंगा दोस्तों। तो यहाँ पे इफ लिखूंगा मैं, is numeric ये लिखूंगा। ये न्यूमेरिक क्या होता है मैं आपको चाहिए तो एक्सेल में बता देता हूँ क्या होता है ये is numeric, समझ लो। यहाँ पे यहाँ पे एक्सेल के अंदर अगर कोई नंबर आप टाइप करते हो और यहाँ पे is equal to is numeric आप टाइप करते हो, पहले से रहता है फंक्शन, आप देख सकते हैं is numeric function, is number function, that is is numeric. यहाँ पे आपको दिख रहा है ये ट्रू, अगर ये नंबर है तो ट्रू हो जाएगा, टेक्स्ट है तो यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा। तो यहाँ पे ये एक्सेल में समझ में आया होगा आपको कि ये is numbers या यूज न्यूमेरिक फंक्शंस क्या करते हैं। यहाँ पे हमें इस तरह से लिखना है इसे is numeric. तो is numeric हम चेक करेंगे, लेकिन is numeric के अंदर क्या चेक करेंगे, यहाँ पे हमें देना पड़ेगा is numeric के अंदर हम लोग यहाँ पे मिड फंक्शन यूज करेंगे दोस्तों। मिड फंक्शन यूज होगा ऑल कैरेक्टर के लिए। ऑल कैरेक्टर यानी कि पूरा जो लेंथ में लिखा हुआ कैरेक्टर है वो मैंने बताया। उसके अंदर आई कैरेक्टर्स हम चेक करेंगे और एक नंबर स्टार्टिंग पोजीशन से चेक करेंगे। मतलब एक नंबर पोजीशन से अगर वहां पे दिखाई दे रहा है आपको, जैसे मैंने पहले सेल में लिखा है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है इसमें नंबर्स कौन से है वो फाइंड आउट करेगा। अगर वो न्यूमेरिक वैल्यूज है, मतलब पहला नंबर चेक करेगा, आई की वैल्यू वन रहेगी तब, आई की वैल्यू टू रहेगी तो सेकेंड वाला नंबर चेक करेगा, सेकेंड वाला जो भी है, थर्ड वाला, फोर्थ वाला, और जब भी जब भी नंबर आएगा तभी वो if condition read होगा। और जब नंबर नहीं आएगा, टेक्स्ट आ रहा है, तो ये if condition read नहीं होगा जो कि हमने यहाँ पे लिखा है।
तो यहाँ पे ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि ये मिड फंक्शंस के जो कैरेक्टर्स है ये यहाँ पे रीड कैसे होंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ब्रैकेट हमें क्लोज करना होगा दोस्तों, और then मैं आपको ये समझा देता हूँ कि ये कंडीशंस में जो ब्रैकेट हम जो भी कंडीशंस यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, यहाँ पे एंड if रहेगा नीचे, इसके अंदर जो भी कंटेंट हम लिखेंगे वो तभी रीड होगा जब वहाँ पे नंबर्स अवेलेबल है। Is numeric का मतलब होता है वहाँ पे नंबर्स है, हर एक कैरेक्टर जो चेक करेगा, एक नंबर आई की वैल्यू है एक, दो नंबर आई की वैल्यू तो दो नंबर के कैरेक्टर, तीन नंबर का, ईच एंड एवरी अल्फाबेट वहाँ पे चेक होगा, और वो अगर वहाँ पे नंबर्स है तो ये कंडीशन यहाँ पे रीड होगी। ये कंडीशन हम यहाँ पे देंगे। कंडीशन क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे नंबर जो हमने ऊपर लिया है, number is equal to number is equal to mid, mid के अंदर ऑल कैरेक्टर, जो कैरेक्टर वहाँ पे एज अ नंबर करके आता है वो कैरेक्टर यहाँ पे नंबर में जाके स्टोर होगा। लेकिन वो कैरेक्टर एक ही नहीं है, इसलिए हम लोग इसे नंबर के साथ उसे कंटिन्यू बाइंड कर देंगे, नंबर एंड। तो नंबर और एंड साइन यहाँ पे इसलिए बाइंड होगा कि पहला कैरेक्टर अगर उसको मिल जाता है, पहला नंबर वहाँ पे अगर मिल जाता है टू, सपोज उसमें है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड में, तो टू पहले इस नंबर में स्टोर करेगा, फिर दूसरा फाइव मिलता है तो इसके आगे स्टोर करेगा, टू फाइव कंटिन्यू ज्वाइन होकर स्टोर होते जाएगा, यहाँ पे उसका नंबर का एडिशन नहीं होगा। तो इसलिए एंड साइन आपको लेना है। एंड साइन क्या करता है, टू फाइव जीरो जीरो एक के आगे एक पुट करते जाएगा, जितनी बार उसको उस सेल के अंदर वो कैरेक्टर मिलते हैं। ये हॉरिजॉन्टली रन हो रहा है, याद रखो, ये हॉरिजॉन्टली उस सेल के अंदर रन हो रहा है, जितने कैरेक्टर्स है उसके लिए वो रन होगा। वन टू सेवन तक ये लूप वैसे भी रन होने वाला है। तो ये नंबर के अंदर अगर जो वैल्यू आ रही है तो वो हम लोग गेट नंबर्स फंक्शन में डाल देंगे। तो गेट नंबर्स फंक्शन उसीलिए तो हम लोग बना रहे हैं। So get numbers is equal to number, तो ये आंसर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे हमारा एंड if के बाद रहेगा नेक्स्ट, यानी कि फॉर लूप यहाँ पे नेक्स्ट के बिना वैसे भी रन होने वाला नहीं है। तो एक बार कोडिंग चेक कीजिए, आप इसका रिजल्ट देख लीजिए, मैं आपको दिखा देता हूँ क्या आता है। तो यहाँ पे एक्सेल फाइल में मैं आपको दिखा रहा हूँ कि is equal to get numbers अभी मैं टाइप कर रहा हूँ और इसको मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ तो आपको दिखाई दे रहा है इसका आंसर आ चुका है। और यहाँ पे तो ये गेट नंबर्स कर क्या रहा है, इसके अंदर जो नंबर्स हमने लिखा है ये पूरे कैरेक्टर्स इसके अंदर पहले चेक करेगा, स्टार्टिंग से लेकर चेक करेगा, जहां तक उसको नंबर मिल रहे हैं वो नंबर एक के आगे एक रखते जाएगा यहाँ पे, जैसे वन टू जीरो जीरो, और उसके बाद टेक्स्ट मिला तो if condition false हो रही है वहाँ पे, तो if condition false हो रही है तो ये टेक्स्ट लेने वाला नहीं है। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आप, पहले ही उसको नंबर एन ओ एस ये टेक्स्ट मिल रहा है यहाँ पे एन ओ एस नाम का, तो ये टेक्स्ट रीड करेगा नहीं, वो ये एन नहीं रीड करेगा, ओ नहीं रीड करेगा, एस नहीं रीड करेगा, इफ के अंदर जाएगा नहीं। लेकिन टू फाइव थ्री जीरो ये नंबर है तो ये ऑटोमेटिकली रीड करके यहाँ पे शो करेगा। तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है, काम कैसे करना है दोबारा आप देख लीजिए, मैं चाहिए तो फिर से एक्सप्लेनेशन देता हूँ आपको। पहले is numeric function का मीनिंग समझना है कि वो is numeric तभी ट्रू होगा, मतलब ये फंक्शन तभी रन होगा जब इसके अंदर आपको मिलेंगे नंबर्स, तभी ये if condition run होगी। तो इसके अंदर नंबर्स मिलेंगे मतलब क्या है, ऑल कैरेक्टर यानी कि पूरा कैरेक्टर्स एक सीरियली जो लिखा है एक सेल के अंदर वो पूरे कैरेक्टर्स वहाँ पे इधर शो होंगे। उसके अंदर पहला आई पोजीशन पे, मतलब आई यानी कि फर्स्ट पोजीशन, आई की वैल्यू वन है, फर्स्ट पोजीशन पे चेक करेगा। अगर वो वहाँ पे नंबर मिलता है तो वो इसमें जाकर नंबर में स्टोर करेगा, ये नंबर में जाके वो स्टोर होगा, मिड वैल्यूज वही सेम वैल्यू, आई की वैल्यू यहाँ पे स्टोर हो जाएगी नंबर के अंदर। तो पहला अगर वो नंबर मिलता है तो, अगर वो नंबर नहीं मिलता है, वो कैरेक्टर मिलता है, मतलब वहाँ पे ए अल्फ़ाबेट है, कोई भी अल्फ़ाबेट है, तो ये तो रन होने वाला नहीं है, डायरेक्टली एंड if हो जाएगा और नेक्स्ट की तरफ जाएगा और नेक्स्ट में फिर से आई की वैल्यू यहाँ पे इंक्रीमेंट हो जाएगी। जैसे कि फॉर लूप काम करता है, आई की वैल्यू बढ़ती जाती है, आई की वैल्यू दो हो जाएगी। तो आई की वैल्यू जब दो हो जाएगी तो दो नंबर के कैरेक्टर को रीड करेगा वो मिड फंक्शन। मिड फंक्शन क्या काम करता है आपको पता रहेगा, आपने यूज़ किया रहेगा, तो मिड फंक्शन आपको यहाँ पे भी बता देता हूँ आपको। मिड फंक्शन यहाँ पे अगर मैं देता हूँ इस सेल के लिए, इस टेक्स्ट के लिए, और मैं एक नंबर पोजीशन का यहाँ पे कैरेक्टर फाइंड आउट करना चाहता हूँ, एक नंबर स्टार्टिंग पॉइंट ही रहेगा उसका, तो उसका दिखाई दे रहा है टू है एक नंबर पोजीशन पे। दो नंबर पोजीशन पे मैं अगर चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं दो लिखूंगा और दो नंबर पोजीशन पे वहाँ पे फाइव है, तीन नंबर पोजीशन पे वहाँ पे क्या है, वैसे सात नंबर पोजीशन पे वहाँ पे क्या है, तो सात नंबर तो कैरेक्टर है, तो वैसे ये मिड फंक्शन वहाँ पे रीड करता है दोस्तों। सात नंबर कैरेक्टर है तो ये रीड नहीं होगा, और जैसे वो रीड होगा वो यहाँ पे वही कैरेक्टर इसके नंबर के सामने ज्वाइन होते जाएगा। अगर नंबर के वैल्यू पहले कुछ भी नहीं है तो बस एक ही अल्फ़ाबेट ज्वाइन हो जाएगा, और पहले से कुछ वैल्यू है तो ज़्यादा वैल्यू यहाँ पे ज्वाइन होते जाएगा। तो यहाँ पे ए लिखो और टू लिखो तो आपको टू ही आंसर मिलेगा। ए ए टू लिखो तो दो कैरेक्टर्स यहाँ पे ब्लैंक होगा और टू ही आएगा। A A two three three two, इस तरह से वो थ्री और टू एक साथ ज्वाइन हो जाएंगे। तो आपको ये समझ में आएगा उम्मीद करता हूँ। ये कोड का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ आपको प्रैक्टिस के लिए। अगर ये फाइल आपको सेव करनी है तो आप इसे सेव कर सकते हैं एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करके। इसे यहाँ पे Excel M Excel macro enable आपको रखना होगा दोस्तों। एक्सेल मैक्रो इनेबल हमेशा रखो और इसे आप सेव कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये इंटरेस्टिंग फंक्शन आपको समझ में आया होगा और आप सभी एक्सेल यूजर्स इसका प्रैक्टिस करेंगे और ये काफ़ी काम देगा आपको। और ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक मैं लेके आऊँगा आपके लिए दोस्तों। और कुछ भी इसके बारे में कहना है तो कमेंट सेक्शन है आपके लिए, कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा मुझे ये कैसा था टॉपिक। और आप नए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। मैं मिलूंगा आपको कुछ और इंटरेस्टिंग वी बी ए कोडिंग के साथ, जिसके अंदर और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक रहेगा आपको सीखने के लिए। लेकिन तब तक के लिए एक ही कहूँगा, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.